बदलना कौन चाहता है, मजबूर कर देते हैं लोग।
Hello beautiful people, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? Tarot Lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो आज मैं कलेक्टिव रीडिंग कर रही हूँ और आज कलेक्टिव रीडिंग में हम देखेंगे कि आपकी ज़िंदगी में जो तकलीफ़ें हैं, जो दर्द है, उसके पीछे का कारण क्या है और ईश्वर आपको कौन सा संदेश देना चाहते हैं। ईश्वर ने उस दर्द और तकलीफ का निवारण क्या किया हुआ है, आपके जीवन में कौन सा अद्भुत चमत्कार होगा, ईश्वर आपके जीवन को कैसे परि-, परिवर्तन करेंगे, इन तमाम चीज़ों को आज हम रीडिंग में कलेक्टिव देखने वाले हैं। यानी कि ईश्वर का संदेश, एंजल का गाइडेंस, SAIBABA का मैसेज और आपको क्या करना चाहिए, उन सारी तमाम बातों को लेकर ही आज की हमारी बहुत ही खूबसूरत स्पिरिचुअल रीडिंग होने वाली है। तो क्या आप इस रीडिंग के लिए तैयार हो? अगर हो तो प्लीज़ हो जाइए पॉजिटिविटी के साथ तैयार। गाइस, कलेक्टिव, कलेक्टिव रीडिंग है तो हो सकता है कि सभी के लिए रीडिंग ना हो, पर ईश्वर का संदेश है तो आपको इसे फॉलो करना ही होगा, है ना। तो चलिए सबसे पहले आपकी एनर्जी देख लेते हैं कि आप किस एनर्जी में हो। नंबर फोर, हैप्पी फैमिली का कार्ड यहाँ पर निकल कर आया है आपके लिए। ईश्वर का तो पहला ही संदेश देखिए कितना खूबसूरत, अ, निकल कर आया है। हैप्पी फैमिली यानी कि एक खुशहाल परिवार, इसका अर्थ यही होता है। पर मैं एक और एनर्जी लेना चाहूँगी। मैं देखती हूँ कि कुछ रुकावटें भी है क्या अभी अभी आपके जीवन में। ये तो अब आपका फ्यूचर निकल कर आया है, भविष्य निकल कर आया है। कुछ ब्लॉकेजेस, रुकावट या कुछ रुकावटें खुलने की एनर्जी भी मैं देखना चाहूंगी। दो कार्ड ले रही हूँ आज की रीडिंग में। <clears throat> जर्नी, वाह, नंबर टू आया है। तो गाइज देखिए, अ, नंबर टू और नंबर फोर आज आपके लिए बहुत ही खास हो सकता है। तो सबसे पहले आपको ये पता करना है कि आपका जीवन अभी कैसा है, ठीक है। देखो, जर्नी यानी कि सफ़र, जीवन का जो सफ़र है, ये सफ़र अभी आपका चल रहा है। कहीं ना कहीं वर्ल्ड का जो कार्ड होता है ना, वर्ल्ड की एनर्जी यहाँ पर दिखाई देती है। आपके सामने बहुत सारे रास्ते आएंगे, आप चल रहे हो अभी अपने जीवन में, पर शायद मुझे लग रहा है कि रास्ता कौन सा आपके लिए सही है, कौन सा व्यक्ति आपके लिए सही है, कौन सा फैसला आपके लिए सही है, आपके फ्यूचर के लिए क्या करना आपके लिए सही है। शायद कहीं ना कहीं आप कंफ्यूज हो रहे हो, कहीं ना कहीं आप भटक रहे हो। ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे रास्ते यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि एक जो महिला है वो अपने एक ब्रिज पर चल रही है, अपने अपने सामान के साथ चल रही है, पर आगे जाकर वो अटक गई है। उसे नहीं मालूम कि उसे कौन से डायरेक्शन पर चलना चाहिए, कौन सा रास्ता उसके लिए सही होगा और कहाँ जाने से उसको सफल सफलता जो है हासिल होगी। तो कहीं ना कहीं बहुत सारे उतार चढ़ाव, कन्फ्यूजन आपके लाइफ में आते हैं, आते ही रहे होंगे अब तक। और आप जो है कहीं ना कहीं गलत रास्ता भी हो सकता है कि आपने पकड़ लिया है, आप सही डायरेक्शन पर चल नहीं पाए हो, आप सही फैसला नहीं ले पाए हो, जिसकी वजह से शायद आपकी ज़िंदगी में कुछ प्रॉब्लम्स खड़ी हुई है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, संयम से काम लो, सोच समझकर समझदारी से जो है अपने लिए आपको रास्ता चुनना है। और इस चलते हुए रास्ते में कठिनाई भी आएगी, तकलीफें भी आएगी, अच्छा वक्त भी आएगा, अच्छा समय भी आएगा। बस आपको थोड़ा सा धैर्य धारण करना है, क्योंकि जीवन का जो ये सफ़र है अभी आप लाइफ साइकिल के इस चक्कर में पड़े हुए हो नजर आता है। ये तो आपके बारे में ईश्वर ने कुछ कहा है कि बहुत कंफ्यूजन वाला माहौल है और आप कभी सही फैसला नहीं ले पाते, सही रास्ता नहीं चुन पाते। तो वहीं पर जो है ईश्वर ने आपके मन को देखा है और उस मन में मुझे लग रहा है कि एक खुशहाल परिवार का चाहत आपके मन के अंदर यहाँ पर नजर आता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो ईश्वर से मांगते हैं। क्या मांगते हैं? किसी को पैसों की ज़रूरत होती है, किसी को नाम कमाना है, किसी को परिवार का सुख पाना है, किसी को बच्चों की इच्छा होती है, तो कोई जो है किसी और चीज़ की उद्देश्य लेकर जो है ईश्वर से मांग रहा होता है। पर जहाँ तक आपके बारे में ईश्वर ने देखा है, आप एक खुशहाल परिवार मांग रहे हो, शायद आप बच्चों से संपन्न एक परिवार मांग रहे हो, शायद आप एक अच्छा लाइफ पार्टनर मांग रहे हो जिसके साथ आपको ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी महसूस ना हो, है ना। चाहे उस व्यक्ति के द्वारा आपको बहुत सारे पैसे ना मिले, उस व्यक्ति, वो व्यक्ति चाहे आप, वो व्यक्ति चाहे धनवान हो ना हो, उसका, उसकी बस इज्जत हो तो प्यार के मामले में हो, नाम सम्मान, मान सम्मान हो या ना हो, नाम हो या ना हो, पर प्यार में जो है कभी कमी ना ना हो, ऐसा व्यक्ति जो है आप शायद चाह रहे हो। तो इसी वजह से आपके मन को देखते हुए ईश्वर ने हैप्पी फैमिली का ये एनर्जी भेजा है, जो ये बताता है कि तुमने एक बहुत ही सफल परिवार की इच्छा की है और ये सफल फैमिली तुम्हारी बनेगी, ठीक है। तो ये शायद आपके दुख और तकलीफ का एक कारण ये भी हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को खुशहाल परिवार या एक अच्छा लाइफ पार्टनर या अच्छे या फिर जो बच्चे होते हैं, बच्चों को लेकर कुछ रुकावटें, समस्याएं आपके जीवन में हो रही है, है ना, पर आप ये चाह रहे हो, तो इसे देखते हुए ईश्वर ने यही एनर्जी आपकी भेजी है। जो आप चाहते हो ना वही ईश्वर भेजते हैं, तो ये मिला है। अब अगर आपने कुछ और मांगा है तो शायद ये रीडिंग आपके लिए नहीं है। अगर आप लोग जो है अच्छा काम मांग रहे हो, अच्छा बिजनेस मांग रहे हो, बिजनेस में ग्रोथ मांग रहे हो, अच्छा घर, ज़मीन, जायदाद, ऐसा चीज़ अगर आपने कल्पना की है तो शायद ये रीडिंग आपके लिए ना हो, क्योंकि आपकी ही ताकत से निकल कर आया हुआ कार्ड है हैप्पी फैमिली का, कि आपने यही चाहा है, आपके आपके मन के अंदर की इच्छा यही है, ठीक है। तो चलिए अब टैरोट से इसे और क्लैरिफाई करेंगे हम। हैप्पी फैमिली निकल कर आया है। क्या बात है गाइस, व्हील ऑफ फॉर्चून लेकर चल रहे हो आप आज की रीडिंग में। Wheel of fortune, wow, five of wands, struggle, मेहनत पर मेहनत का कभी सफल ना हो पाना, दुश्मनी ज्यादा होना, page of cups, page of pentacles, page के इतने एनर्जी, स्वाभाविक सी बात है जिस तरीके से मैं आपको यहाँ पर देख रही थी, जर्नी का कार्ड आया है और जर्नी का मतलब ही है कि कई गलत फैसले लिए गए हैं, कई गलत रास्ते को चुना है। Ace of wands, वाह, व्हील ऑफ फॉर्चून आज दोनों ही डेक से निकल कर आ चुका है। व्हील ऑफ फॉर्चून आज आपका मेन एनर्जी है, मेन पॉइंट है। Queen of fire, star, wow, star, justice. तो आपके जीवन का दर्द, आपके जीवन की परेशानी, दर्द की वजह और उसका सॉल्यूशन, उसका सुझाव क्या होने वाला है, ये मुझे अब आपको बताना है। तो चलिए साइन और एलिमेंट के बारे में आपको बता देते हैं। तो आज स्टार के कार्ड से एक्वेरियस की एनर्जी, जस्टिस के कार्ड से लिब्रा की एनर्जी मेजर अरकाना से निकल कर आया है। इसके अलावा हमारे पास एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, water sign Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, earth sign Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि, fire sign Leo, Sagittarius, Aries, Singh, धनु और मेष राशि। तो सबसे बड़ी दिक्कत ही यहाँ पर आपका इमेच्योर होना नजर आता है। पेज ऑफ कप्स और पेज ऑफ पेंटिकल्स का जो दो कार्ड आया है वो आपके उस दिमाग को दिखाता है जिस दिमाग ने कभी कुछ ज़्यादा सोचा नहीं है। एक बच्चे जैसे आप बिहेव करते हो, आप बच्चे जैसा ही सोचते हो, आप ज़्यादा ज़्यादा गंभीर गंभीर होकर ना, ज़्यादा मैच्योर होकर कोई भी लाइफ का फैसला नहीं लेते हो। शायद यही एक कारण है जिसकी वजह से आपने कई बार जीवन में ठोकरें खाई है। कई बार इंसान को पहचानने से आपकी गलती हो गई, कई बार हालत ऐसे पैदा हुए कि आपको जो ठीक लगा आपने वही जो है डिसीजन ले लिया और इसका असर आपके जीवन में पड़ा है, ऐसा लग रहा है, है ना। तो पेज के दो कार्ड्स थोड़ी इमेच्योरिटी को दिखाता है। तो सबसे पहले ईश्वर आपसे यही कहना चाहते हैं कि तुम अपनी तकलीफ की वजह खुद हो, है ना, क्योंकि तुम ज़्यादा भरोसा कर लेते हो, तुम किसी की किसी से गाइडेंस नहीं लेते, अपनों से बड़ों की गाइडेंस नहीं लेते, झटपट से जो है किसी पर यकीन कर लोगे, ब्लाइंड ट्रस्ट आप कर लेते हो। तो यही जो है कहते हैं ना कि अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना, तो अपने पाँव पर कुल्हाड़ी कहीं ना कहीं आपने अपने ही वजह से मारी है, ऐसा दिख रहा है। क्योंकि कभी-कभी कुछ लाइफ के बड़े फैसले ऐसे होते हैं ना जिसे करने से पहले आपको अगर आपका दिमाग नहीं चलता, अगर आप सोच नहीं पाते, अगर आपको लगता है कि आप जैसे मासूम हो वैसे ही लोग भी मासूम होंगे, तो फिर तो आप जाकर गिरोगे गड्ढे में ही, है ना। इसीलिए जब अपना दिमाग से हम अच्छा फैसला नहीं ले पाते, कंफ्यूज हो जाते हैं लाइफ के इस सफ़र में, तो दूसरों से जो मैच्योर है, जो आपका आपके बारे में अच्छा सोचते हैं, ऐसे अगर गिने चुने लोग भी आपके जीवन में होंगे तो आपको उनसे सजेशंस लेना है। पहला एडवाइस आपके लिए यही निकल कर आया है। और आप उन लोगों में से भी एक हो जो बहुत ज़्यादा कहते हैं ना कि क्रिएटिव भी हो, क्रिएटिविटी आपके अंदर भरी हुई नज़र आती है। आप जो है बहुत अपना समय, ज़्यादातर समय जो है आप मोबाइल पर ही लगाते हो ऐसा लगता है, इंटरनेट पर कुछ ढूंढते रहते हो ऐसा लगता है, आपको अच्छा लगता है क्रिएटिविटी वाला कुछ काम करना, सीखना, है ना। तो ये सारे गुण आपके पास है, पर दिमाग आप ज़्यादा जो है चलाते जो हो ना वो गलत काम पर जो है आपका लग जाता है। अच्छा चीज़ आपको जो है समझ में नहीं आता, क्योंकि आप जैसे भोले हो दुनिया को भी वैसे ही आप भोला ही समझते हो, जो कि गलत है, बिल्कुल गलत है। इससे आपका ही नुकसान हो रहा है। तो अब बात करते हैं आपकी प्रेजेंट लाइफ में क्या है। तो फाइव ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर आया है। तो वही बात अभी कुछ चंद सेकंड पहले मैंने कही थी कि खुद के पैरों पर कुल्हाड़ी आप मार लेते हो, क्योंकि ज़्यादा भरोसा आपका दूसरों पर रहा है, हमेशा आप दूसरों पर बहुत ज़्यादा आश्रित रहे हो या भरोसा आपने किया है, और आपको ये पता भी नहीं चलता कि कब आपके दोस्त दुश्मन बन बैठे हैं, जिस पर जो है आपने कभी, जिस पर आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी ना, ऐसे ऐसे दोस्त आपसे दूर हुए हैं, ऐसे ऐसे रिश्ते आपसे दूर हुए हैं, ऐसे ऐसे लोगों ने आपके साथ जो है बेवफाई की है, क्योंकि आपने अपने से ज़्यादा उन लोगों पर ट्रस्ट किया है और उसका वो जो है उसकी जो भुगतानी कहते हैं ना, वो अब आप पे कर रहे हो, क्योंकि अब आपके सामने सब कुछ आ गया है, सबका चेहरा अब आपके सामने दिख गया है, सब सारे लोग जो आपका हमेशा साथ देने का वादा करते थे, जो आपको आपके कठिन परिस्थितियों में साथ नहीं छोड़ेंगे ऐसा जो वादा करते थे, आपके आपको सक्सेसफुल बनाने के लिए या आपको आगे बढ़ाने के लिए जो लोग दावा किया करते थे कि हम कभी तुम्हारा साथ नहीं छोड़ेंगे, ऐसे ऐसे लोगों ने ही आपको आज जो है अकेला कर दिया है और आपके दुश्मन भी बहुत ज़्यादा यहाँ पर नजर आते हैं। तो अभी आपकी लाइफ में सक्सेस स्टोरी मुझे नज़र नहीं आती गाइज कि बहुत ज़्यादा आपने वो हासिल कर लिया है जिसे आप हासिल करना चाहते थे, ऐसा आपका जीवन नहीं नजर आता। अब यहाँ पर देखो जस्टिस का कार्ड आया है, तो ये बात तो बिल्कुल साफ सुथरी निकल कर आई है कि जो इंसान हर किसी पर है ना भरोसा कर लेगा और उसका जब ट्रस्ट ब्रेक होता है, उसका जब भरोसा टूटता है, तो वो इंसान यही महसूस करेगा ना कि कितने निर्दयी लोग हैं, भाग्य भी मेरा कितना बुरा है, ईश्वर भी जो है मेरी सुनता नहीं है, ईश्वर भी जो है बुरे लोगों का ही साथ देते हैं, है ना। और मैंने जब कभी किसी का बुरा नहीं चाहा तो मेरे साथ ही हमेशा बुरा क्यों होता है। तो आपके मन के अंदर भी हमेशा यही भेदभाव वाली भावना कि ईश्वर भी भेदभाव करता है, ईश्वर भी बुरों का साथ देता है, इंसानों की तो बात ही छोड़ो, इंसानों तो इंसानों ने तो आपके साथ इतना अन्याय किया है जिसका कोई भी हिसाब किताब यहाँ पर मैं आपको नहीं दे सकती, क्योंकि जस्टिस जब भी रीडिंग में आए तो उस इंसान के साथ बहुत सारा अन्याय हुआ है। ये खुद ईश्वर की जुबानी मैं आपसे कह रही हूँ, क्योंकि जस्टिस मेजर अरकाना होता है, जस्टिस ईश्वर का इंसाफ होता है। तो जब ईश्वर ही आपके बारे में कह रहे हैं कि इस व्यक्ति के साथ कभी इंसाफ नहीं हुआ, इस व्यक्ति ने हमेशा जिस चीज को जिस चीज के लिए अच्छा चाहा उन्होंने ही इसके साथ गद्दारी कर दी, उन्होंने ही इसके साथ बुरा कर दिया, इन्होंने ही इसके साथ जो है नाइंसाफी कर दी। कई लोगों को तो मैं देख रही हूँ कि झूठे केसेस में भी फंसाया गया है या फिर झूठे इल्जाम आप पर बहुत मढ़े गए हैं, आपको जो है दागदार कर दिया गया है, आपको जो है ऐसे ऐसी चीज़ों में फंसाया गया है जिससे आपका कभी लेना देना था ही नहीं। यही तो होता है अन्याय, है ना। तो अन्याय आपके साथ बहुत हुआ है और इस बात का गम आपके मन के अंदर डेफिनेटली चल रहा है कि क्यों ऐसा हो जाता है मेरे साथ। अब बात करते हैं क्वीन ऑफ फायर के बारे में। अब टोटली देखो ये आप हो और आपका आपका एक आ, ऐसा लग रहा है ना कि <clears throat> इंसान जब हद से ज़्यादा किसी के लिए करता है या इंसान जब हद से ज़्यादा मर मिटता है किसी के लिए तो वो अपने आप में जो है तब्दीली लाना शुरू कर देता है, है ना। वो अपने आप को बदलने की कोशिश करने लगता है, वो अपने आप को ऐसे दिखाता है जैसे कि इसके अंदर अपना जज्बात है, जैसे मुझे इस्तेमाल किया गया अब मैं भी लोगों को इस्तेमाल करूं, या फिर जो है जिस तरीके से मेरे साथ बर्ताव किया अब मैं भी लोगों के साथ वैसे ही बर्ताव करूं, खुद को बदलना है। तो आप कहीं ना कहीं मैं देख रही हूँ कि इस इमेच्योर एनर्जी जो आप जो अब तक आप थे, जैसे अब तक आप थे, है ना, मासूम थे, इनोसेंट थे, लोगों की बातों पर आ जाते थे, तो कहीं ना कहीं आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा तब्दील करना जो है शुरू कर दिया है। ऐसा आपके अंदर जो है मुझे दिखने को मिल रहा है, क्योंकि क्वीन ऑफ फायर हमेशा एक मैच्योर इंसान ही होता है, है ना, जो आसानी से किसी के हाथ में नहीं आता, जिसे फांसना इतना आसान नहीं होता, जिसे, जिसे जो है लुभाना इतना आसान नहीं होता। तो कहीं ना कहीं आपके अंदर भी एक बहुत बड़ा परिवर्तन, एक इमेच्योर से मैच्योरिटी का जो है मैं देख पा रही हूँ। पर आप ये नहीं समझ पा रहे हो कि आप मैच्योर हो जाओ वो ठीक है, पर अपने आप को ही आप जो है बदल दो, अपने आप को ही घमंड में आप परिणत कर दो, आपके अंदर एटीट्यूड आ जाए, आपके अंदर गुस्सा आ जाए, नाराजगी आ जाए, आप किसी की ना सुनो, इस तरीके से आपको खुद को नहीं बदलना है। बस आपको ये करना है कि जो फैसले आप नहीं ले पाते हो वहां पर अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो किसी से आपको सजेशंस ले लेने हैं, अपने घर से, अपने परिवार से, अपने कुछ अच्छे दोस्त आपके होंगे, मित्र आपके होंगे, उनसे जो है आप सजेशन लेकर ही लाइफ का कोई भी बड़ा फैसला लो। खुद को इतना तब्दील करने की, बदलने की जरूरत यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है। अब बात करते हैं स्टार के कार्ड के बारे में। स्टार और जस्टिस, जैसा कि आप देख रहे हो कि मेजर अरकाना यहाँ पर आया है। तो स्टार का मतलब क्या होता है? स्टार का मतलब होता है कुछ दबी हुई ख्वाहिश से, कुछ दबी हुई आवाज़, कुछ ऐसे सपने जो आपको आपके जीवन में पूरे हो नहीं पाए, कुछ है जिसे आपने पाने का जो है इच्छा किया हुआ है। ईश्वर से मांगना, तारे से मांगना, universe से मांगना, उस ईश्वर से मांगना जिस पर आपका अटूट भरोसा है, किसी गुरु से मांगना। तो स्टार का मतलब हमेशा ही मैनिफेस्टेशन होता है कि आप मांग रहे हो और आपको मिला नहीं है, आपने बहुत ज़्यादा अपना भरोसा रखा हुआ है कि मेरी ज़िंदगी में कुछ चीज़ें मुझे जैसे भी जिस जिस हालत में भी मुझे चाहिए, मुझे उसे पाना है, पर मेरी वो ख्वाहिशें क्यों पूरी नहीं हो रही। तो मैनिफेस्टेशन का जो है आपका जीवन अभी यहाँ पर मैनिफेस्टेशन पर निर्भर है। ऐसा लग रहा है कि जो मांगे मिल नहीं रहा, जो हक मेरा है उसे मैंने बहुत कोशिश की कि मेरे हक को मैं पालूं, मेरी इज्जत को मैं पालूं, वो शोहरत पालूं, वो पैसे पालूं, या मैं प्यार या परिवार पालूं, पर वो चीज़ें मुझे नहीं दी जा रही है। तो जब नहीं दी जा रही है तो आपने क्या किया, इंसानों से मांगना आपने बंद कर दिया, इंसानों से लड़ना आपने बंद कर दिया, क्योंकि आप थक गए हो, लड़कर थक गए हो, आपने हार मान ली है। तो अब आपने वो रास्ता पकड़ा है जो रास्ता जाता है ईश्वर के घर की तरफ, और ईश्वर से ही आपने कहा है कि मेरा है तो मुझे चाहिए, किसी भी हालत पर चाहिए, इंतजार करना है तो मैं कर लूंगी। तो इस तरीके से कुछ चीज़ें दुआओं में आपकी जो है मांगी हुई यहाँ पर नजर आ रही है। अब बात करते हैं उन चीज़ों के बारे में जो अब आपके लिए, जो अब तक तो आपकी तकलीफ थी, पर अब उस तकलीफ का समाधान ईश्वर ने यहाँ पर कर लिया है। वो चीज़ें क्या है, समाधान कैसे होगा आपकी परेशानी का, क्योंकि परेशानी बहुत ज़्यादा है। एक तो नाइंसाफ़ी वाली परेशानी है, दूसरा लोगों का आपके दुश्मन बनने वाली परेशानी है, है ना। आपको लगता है कि लोग इतने नालायक हैं, लोग इतने बुरे हैं कि हम जैसे लोगों का टिकना इस दुनिया में संभव नहीं है। इस तरीके से आपने गिव अप कर लिया है, करते करते हारे हो, थक थक गए हो, लड़ते लड़ते ऐसा दिखा है। तो अब कैसे समाधान होगा? परेशानी तो है आपके जीवन में, ऊपर से जो है आप अच्छा फैसला भी नहीं ले ले, ले पाते हो, फैसला लेते भी हो तो दूसरों के प्रॉफिट वाला फैसला लेते हो, खुद का हमेशा लॉस ही आपको लाइफ में होता आया है। तो अब मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि बहुत अच्छा समय आ चुका है गाइस, क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून आप देखोगे दोनों ही तरफ से हमें एक ऐसा गिफ्ट दे रहा है जो बता रहा है कि गुड लक, गुड चार्म जिसे हम कहते हैं, लकी टाइम जिसे हम कहते हैं, डिवाइन टाइम जिसे हम कहते हैं, यानी कि अच्छा होने का समय। बुरे दिनों से अब आपकी ज़िंदगी को मुक्ति मिलने वाली है, बुरे लोगों से आप अब जो है आपको मुक्ति मिलने वाली है। और यहाँ पर सबसे बड़ा तो मैं ये देख रही हूँ कि आपके जीवन में जो अब तक नाकामी, जो अब तक आपका हारना हुआ है ना, वो जो है यहाँ से ख़त्म हो रहा है। क्योंकि जब तक इंसान का सही वक्त आएगा नहीं, आप ना दुश्मन ही बनाते चले जाओगे, आप कभी अच्छा कुछ कर नहीं पाओगे। तो सही समय, डिवाइन टाइमिंग, गुड लक वाला जो है आज का कलेक्टिव रीडिंग निकल कर आया है। तो भाग्य बदलने में जो है बिल्कुल भी देर नहीं लगने वाली। आपको क्या क्या दे रहा है ये व्हील ऑफ फॉर्चून, कैसे आपके भाग्य को परिवर्तन कर रहा है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि आपके भाग्य में मेजर अरकाना ही स्टार्ट करते हैं। जस्टिस आया है जो ये बताता है <clears throat> कि अगर लोग आपके साथ न्याय नहीं कर पाए, अगर लोगों ने आपको झूठे झूठे इल्ज़ाम लगाकर फंसाया है, लोगों ने आपके साथ जो है अन्याय किया है, तो सबसे पहले तो ईश्वर आपके साथ न्याय करेंगे। जो लोग आज तक आपको झुकाते आए हैं उनको जो है आपके सामने झुकना पड़ेगा। ये ईश्वर का बहुत बड़ा फैसला होने वाला है। अब आप डिसाइड करो ना कि कहाँ पर किस वक्त किस लोग किस इंसान ने जो है आपके साथ अन्याय किया है। क्या पैसों के मामले में किसी ने आपको आपके साथ दगा किया है, रिश्तों के मामले में किया है, दोस्त कह के कर पीठ पर छुरा जो है डाला गया है, परिवार में ही जो है आपके साथ हमेशा जो है भेदभाव होता आया है, किस तरीके की नाइंसाफी या कोई कोर्ट कचहरी का मामला चल रहा है, जो भी आपके साथ नाइंसाफी हुई है उसे इंसाफ में जो है ये व्हील ऑफ फॉर्चून अब बदल रहा है। यानी कि फेवर आपका, आपका मान ऊंचा, आपका धन ऊंचा, आपका सम्मान ऊंचा, आपका परिवार ऊंचा, आपका सेल्फ रिस्पेक्ट ऊंचा, यानी कि सब कुछ अब आपके फेवर में ही व्हील ऑफ फॉर्चून जस्टिस भेज रहा है। दूसरा कहते हैं स्टार को, और स्टार जो आया है वो, वो तो मन मांगी मुराद को कहते हैं। स्टार के आ जाने का मतलब ही है कि अब समय है कि तुम्हारी मन मांगी या मन मुताबिक जो तुमने चाहा है उसे हम पूरा कर दे। आपने आपने एक चीज मांगी थी, वो मैंने मैंने आपको बता दी कि वो पूरी हो रही है, जस्टिस, न्याय आपने मांगा है किसी से, है ना। दूसरा है मैनिफेस्टेशन। अब आपकी कुछ इच्छाएं हैं जो पूरी नहीं हो पाई, कंप्लीट नहीं हो पाई, धरे के धरे रह गए सारे सपने, इच्छाएं, तो वो पूरा हो रहा है। क्या मांगा है वो अब आप डिसाइड कीजिए। एक तो मैं कह चुकी हूँ कि जस्टिस मांगा है आपने, वो आ ही रहा है। स्टार में आपने क्या मांगा है वो भी इच्छा आपकी इच्छा अनुरूप आपकी जो है पूर्ति जो है ईश्वर करने वाले हैं।
तीसरा जो आया है वो है पेज ऑफ कप्स का कार्ड, और पेज ऑफ कप्स का कार्ड हमेशा होता है ऑफर किसी और के द्वारा आना, है ना। ये ऑफर बहुत बड़ा नहीं होता, ये ऑफर छोटा होता है पर शुरुआत होती है, है ना। पर ये जो छोटा सा ऑफर जिसका संबंध या तो परिवार से है या प्यार से है या दोस्ती से है या कोई अच्छी खबर है या कोई प्रपोजल है, है ना, इस तरीके का कोई ऑफर किसी दूसरे व्यक्ति के द्वारा आपके पास आ रहा है, ये कुछ भी हो सकता है। हालांकि कप यहाँ पर लेकर आ रहा है इंसान, यानी कि इसका संबंध प्यार और रिश्ते से, रिलेशनशिप से, इमोशन से होता है, पर जरूरी नहीं है कि सिर्फ प्यार और जो है रिश्ता ही आए, कुछ और भी गुड न्यूज यहाँ पर किसी दूसरे शख्स के द्वारा आपको मिल सकती है, तो उसके लिए आपको प्रिपेयर होना है। कुछ ना कुछ मैं देख रही हूँ कि पेज ऑफ पेंटिकल्स भी आया है, तो कुछ ना कुछ कहते हैं ना कि पैसों को लेकर या जॉब को लेकर या किसी ऑफर लेटर को लेकर, बिजनेस को लेकर, आमदनी को लेकर, है ना, यहाँ से भी जो है कुछ ऑफर्स आपके दरवाजे पर आते हुए मुझे नजर आए हैं। और ये भी छोटी शक्ल में ही होगा, कोई बहुत बड़ा आपको लॉटरी नहीं लगने वाला, कोई बहुत बड़ा आपको खजाना नहीं मिलने वाला। यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि बस कुछ पैसा या पैसों से जुड़ा हुआ कोई कारोबार या पैसों से संबंधित कोई काम का जो है ऑफर या अपॉर्चुनिटी आपके दरवाजे पर आ रही है, धीरे से आ रही है, छोटी शक्ल में आती हुई नजर आई है। तीसरा जो यहाँ पर नजर आया है वो है एस ऑफ वैंड्स का कार्ड, और एस ऑफ वैंड्स की जो एनर्जी होती है वो हमेशा बिगनिंग को दिखाता है, और बिगनिंग ऐसा जिसमें जुड़ा हुआ होता है रोमांस, है ना। प्यार अलग बात होती है, रोमांस अलग बात होती है। जैसे कि शायद आपके साथ कोई आ, कोई व्यक्ति, क्योंकि रोमांस की बात आई है, सेक्स सेक्सुअल चीजें यहाँ पर दिखी है, तो मैं लग, मुझे लग रहा है कि कोई व्यक्ति है जो आपके साथ आपकी आपके करीब आने की कोशिश करेगा या आपको प्रपोजल करेगा या आपके साथ रोमांटिक बातें करेगा या आपकी तारीफ करेगा या फिर कोई आपको प्रपोज करेगा जो, या फिर कोई आपको ये कहेगा कि आप में वो इंटरेस्टेड है, वो आपको पसंद करता है, वो आपको लाइक करता है, आपकी आपकी खूबसूरती में जो चीज़ें उस व्यक्ति को पसंद आ रही होगी उसके बारे में जो है ये व्यक्ति बयां कर सकता है। तो इस तरीके से जो है रोमांस के मामले में भी कहीं ना कहीं बिगनिंग होती हुई आपकी नजर आई है। तो ये वो चीज़ें हैं जिसके साथ में जुड़ा हुआ है हैप्पी फैमिली, है ना। और हैप्पी फैमिली वो एक एनर्जी है जो आप मांग रहे हो। तो क्या स्टार में आपने यही मांगा है? आपने क्या स्टार में एक परिवार का सुख मांगा है, पार्टनर का सुख मांगा है, फैमिली बच्चों का सुख मांगा है, या फिर आपने जस्टिस मांगा है, न्याय मांगा है, या फिर आप किसी के ऑफर का इंतजार कर रहे हो? आपको ये खुद डिसाइड करना है, क्योंकि आप जो चाह रहे हो वो पूरा होना यहाँ पर ऑलरेडी तय है, ईश्वर ने इसे तय कर दिया है, ठीक है। पर मैं अब आपको एक बात कहूंगी, सबसे पहले आपको जो है ये <clears throat> अपने नेचर को थोड़ा सा चेंज करना है, ठीक है। झटपट से कोई कुछ कह दे उसे यकीन नहीं करना है। झटपट से कोई कोई आपको ऑफर दे दे, आपको लालच में लाने की कोशिश करे, उस पर भी जो है आपको यकीन नहीं करना है। आपको सोचना है, समझना है, फिर फैसले लेना है। ऑफर्स यहाँ पर आ रहे हैं, कुछ जो है सेक्सुअल सेक्सुअल चीज़ों को लेकर ऑफर्स आ रहे हैं, तो कुछ प्यार मोहब्बत को लेकर ऑफर्स आ रहे हैं, पर ऐसा ना हो कि पहले की तरह आप फिर से कोई गलत रास्ता या गलत डिसीजन ले लो, जिससे जो है आपको ही फिर आप ही तकलीफ में पड़ जाओगे। अच्छा समय है, इस अच्छे समय का सदुपयोग आपको करना है। और मैं आपसे कहूंगी कि दुश्मनों से थोड़ा सा बचकर रहिए, क्योंकि दुश्मन आपके करीब है, दुश्मन आपके इर्द गिर्द है। उन लोगों से बर्दाश्त नहीं होगा कि आप कुछ अच्छा लाइफ में हासिल कर लो, है ना। उनको चिढ़ होगी, उनको गुस्सा आएगा, आपका, आपकी प्रगति, आपका प्रोग्रेस, आपका सक्सेस, है ना, आपकी खुशियों को देखकर लोगों को चिढ़ मचेगी। तो ऐसे लोगों से अपने आप को थोड़ा सा बचाना है। हर चीज़ हर इंसान से शेयर मत करो जिस पर आप बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हो, आप जिस पर आंख बंद करके ट्रस्ट कर सकते हो, इक्का दुक्का जो व्यक्ति आपके जीवन में होगा, बस उनसे ही अपने फाइनेंसेस के बारे में शेयर करो, उनसे ही अपने पर्सनल लाइफ के बारे में शेयर करो। और ये जो मैनिफेस्टेशन आप कर रहे हो ना, जो आपने मांगा है, उसके बारे में तो किसी को पता चलना ही नहीं चाहिए। ये आपका और ईश्वर का बॉन्डिंग है, ये आपका और ईश्वर का नाता है कि आपका और ईश्वर के बीच में ही रहना चाहिए कि आपने क्या मांगा है, इसका खुलासा आपको किसी से भी नहीं करना है। तो ये वो चंद बातें हैं जो आपको मैंने गाइडेंस की तरह से दी है। चलिए अब ईश्वर की रीडिंग है तो देखते हैं कि ईश्वर का क्या कहना है आपके लिए। वही सेम जर्नी का ही कार्ड मैंने कुछ देर पहले इस कार्ड को देखकर कहा था कि ये वर्ल्ड का कार्ड है और यहाँ पर भी वी आर द वर्ल्ड का शब्द आ चुका है। तो वी आर द वर्ल्ड का मतलब ही है कि कोई आपके जीवन में कोई है या फिर कोई है जिसे आप पाना चाह रहे हो, जिस वजह से यहाँ पर हम शब्द का प्रयोग हुआ है, वी शब्द का इस्तेमाल हुआ है। तो बिल्कुल आपका जर्नी अकेला नहीं है। भले ही आप अभी अकेले यहाँ पर बहुत झगड़े कर रहे हो, लड़ाई कर रहे हो, अपने हक और अधिकार को पाने के लिए, न्याय को पाने के लिए आपकी लड़ाई यहाँ पर दिख रही है, पर आप अकेले कब तक लड़ोगे, है ना। इसीलिए कोई है जो आपके जीवन में है और उसके साथ आपका जीवन चक्र चल रहा है, अकेले बिल्कुल नहीं हो आप। तो वी होने का इंतजार करो, ये समय आपको उस वी तक पहुंचा ही देगा, उस हम तक पहुंचा ही देगा, भले ही अभी आप जो है अकेले अपने आप को क्यों ना मान रहे हो, है ना। तो बिल्कुल किसी भी हिस्से में क्यों ना हो गाइस, ये व्यक्ति है ना जो आपका हम सफ़र है, जो हम बनने के लिए आ रहा है, दुनिया में हो, दुनिया दुनिया के किसी छोर पर हो, किसी हिस्से पर हो, वो आएगा आपके जीवन में आपका साथ देने के लिए, सपोर्ट देने के लिए, क्योंकि ईश्वर जानते हैं कि आप बहुत ज़्यादा अकेले पड़ गए हो, ठीक है। तो वी आर द वर्ल्ड, यानी कि धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता से आप भी उस मंजिल तक पहुँच जाओगे, बहुत जल्द पहुँच जाओगे। नंबर फाइव की जो एनर्जी यहाँ पर आई है, बिल्कुल वही कार्ड फाइटिंग, यानी कि ज़िंदगी ज़िंदगी जैसी लगती ही नहीं होगी आपको, है ना, क्योंकि यहाँ पर तो हर इंसान, हर वो शख्स आपका यहाँ पर जैसे कि दुश्मन ही बनकर बैठा हुआ है, कोई आपको अच्छे से समझने की कोशिश नहीं कर रहा। आपके मन के अंदर, आपके दिमाग के अंदर, आपके जीवन के अंदर बहुत सारी नेगेटिविटी मुझे जो है दिखाई देती है। ऐसा लग रहा है कि आप तैयार भी हो। देखो एक ये व्यक्ति ना कवच पहनकर बिल्कुल प्रिपेयर होकर कि मैं तैयार हूँ अब इस लड़ाई के लिए, है ना, मैं मुझे किसी भी कीमत पर मुझे लड़ना ही है, ये मेरी लाइफ है, मेरी जर्नी है, है ना, मैं चाहे अकेला ही क्यों ना हूँ, मुझे फाइट बैक करना है। तो वो फाइट बैक वाला जुनून आपके अंदर नज़र आता है, है ना। तो करो, फाइट करो, पर ऐसे फाइट मत करो कि खुद के अंदर ही नफरत पैदा हो जाए। लड़ो, अपने आत्मसम्मान के लिए लड़ो, अपने हक के लिए लड़ो, न्याय के लिए लड़ो, है ना, जो चीज़ें आपसे छीनी गई है उसके लिए लड़ो, पर पहले प्रिपेयर हो जाओ, है ना। लड़ाई भी ऐसे मत करो ना कि कोई आकर आपका नामो निशान ही मिटा दे, आपका वजूद ही खत्म कर दे। पहले प्रिपेयर होना है, मेंटली प्रिपेयर होना है, स्ट्रांग होना है, है ना, स्पिरिचुअली आपको स्ट्रांग होना है। पहले अपने कुछ हमदर्द, कुछ अच्छे दोस्त जो है आपको बनाने हैं, उसके बाद ज़िंदगी की लड़ाई लड़ो, फिर जाकर जो है आप जीतोगे। अकेले बिना बिना किसी चीज़ के सपोर्ट के, बिना किसी अस्त्र के अगर आप लड़ोगे तो आप गिरोगे ही हमेशा, है ना। इसलिए थोड़ा सा प्रिपरेशन यहाँ पर आपको करना है। चलिए देखते हैं SAIBABA का संदेश आपके लिए क्या है। ड्रीम्स, आप में से कुछ लोग ऐसे हो जो SAIBABA से बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हो, SAIBABA पर बहुत यकीन है आपका, बहुत मानते हो, तो ऐसे भक्तों के लिए जो SAIBABA पर यकीन करते हैं उनके लिए आया है मैसेज कि मैं I will communicate with you through dream. सपनों में ही SAIBABA आपको कुछ गाइडेंस देना चाहते हैं, आपके सपनों में प्रकट होना चाहते हैं, आपके पास आना चाहते हैं, आपको कुछ समझाना चाहते हैं, आपको कुछ जीवन के उद्देश्य को बताना चाहते हैं। तो SAIBABA ने यहाँ पर आपसे एक प्रण किया है कि वो आपका साथ नहीं छोड़ेंगे, वो बिल्कुल दिखेंगे आपको सपने में, आएंगे आपके पास, आपको कोई कोई ना कोई मार्गदर्शन ये जो है आपके जीवन में SAIBABA देने वाले हैं। तो इसका आपको इंतज़ार करना है। चलिए देखते हैं लॉर्ड कृष्णा Blessings, wow, this card brings blessings. देखिए यहाँ पर लिखा ही हुआ है कि ये कार्ड लेकर क्या लेकर आता है। ये कार्ड, ये कार्ड बहुत सारा आशीर्वाद लेकर आता है, बहुत सारी ब्लेसिंग्स लेकर आता है। तो लॉर्ड कृष्णा के भी अगर आप भक्त हो, अगर आपका भरोसा है इन पर, तो इस, अ, कार्ड पर भरोसा कीजिए, क्योंकि लॉर्ड कृष्णा ने कह ही दिया है कि मैं इस कार्ड के जरिए, यानी कि तुम्हारी रीडिंग में ये कार्ड आ गया तो तुम समझ लो कि तुम्हें मेरा आशीर्वाद मिल गया। और आशीर्वाद बहुत सारी चीज़ों पर होता है, है ना। तो आशीर्वाद वाली रीडिंग, सपने वाली रीडिंग, देखिए एक ईश्वर है जो, एक गुरु है जो आपसे कह रहे हैं कि मैं तुम्हारे सपनों में आकर <clears throat> तुम्हें जो है, अ, अपना दर्शन कराऊंगा, तुम्हें कुछ सिखाऊंगा, तुम्हें कुछ बताऊंगा। तो दूसरे जो यहाँ पर हमारे ईश्वर है लॉर्ड कृष्णा, वो कह रहे हैं कि मैं तुम्हारे जीवन में ब्लेसिंग्स भेज रहा हूँ, गुड लक भेज रहा हूँ, आशीर्वाद भेज रहा हूँ। आपके लिए एक गाइडेंस यहाँ से इस डेक से मैं ले रही हूँ। क्या करना है, किस चीज़ से बचना है। देखिए आपके बारे में यहाँ पर क्या गया, क्या कहा गया है। किंग ऑफ कप्स की एनर्जी यहाँ पर आ गई है। आप ऐसे इंसान हो ना जिस पर लोग भरोसा भी करते हैं, ट्रस्टवर्दी है ना, ऑनरेबल। आप ऐसे इंसान हो जिसका, जिसका जो है मान सम्मान बहुत ऊंचा है। Devoted, cautious, someone you can completely trust, यानी कि आप एक ऐसे इंसान हो जिस पर लोग तो भरोसा कर लेते हैं, है ना। आपके सामने आपको बहुत अच्छा भी कहते होंगे, है ना, आपको बहुत सम्मान करते होंगे, ऐसा भी दिखाते होंगे, क्योंकि आप वाकई में ऐसे इंसान हो। आप एक ऐसे इंसान हो जो सेक्रीफाइस करता है, जो दूसरों के लिए त्याग करता है, जो दूसरों के लिए बलिदान करता है। किंग ऑफ कप्स यानी कि सबसे बेहतरीन किंग होता है, है ना। पर आप क्या किसी पर ट्रस्ट कर पा रहे हो? आपने तो अपना सब कुछ दे दिया दूसरों को, अपना ट्रस्ट भी दे दिया, भरोसा भी दे दिया, उनकी मदद भी कर दी, है ना। आपने, आपने अपने हिसाब से जो करना था आपने दूसरों के लिए कर दिया, पर क्या वही ट्रस्ट आप दूसरों पर कर पा रहे हो? अगर दूसरों पर भी आपका ऐसा ही भरोसा होता तो लोग आज आपको इस तरीके से गिराने की कोशिश नहीं कर रहे होते, धोखा देने की कोशिश नहीं कर रहे होते। देखो तो आपको कितना ज़्यादा इस्तेमाल या आपको कितना ज़्यादा यूज़ किया गया है, आपके सच्चे होने का कितना ज़्यादा नुकसान आपको हुआ है गाइज, ये दिख रहा है। A situation that is safe, पर ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि अभी सब कुछ नॉर्मल है, अभी सिचुएशन परिस्थिति जो है आपकी सेफ है, सुरक्षित हो आप, आपको जो है डरना नहीं है बिल्कुल भी।
अ सॉलिड रोमांटिक रिलेशनशिप ये भी आ रहा है। सॉलिड का मतलब मजबूत होता है, रोमांस का मतलब क्या होता है आप जानते ही हो। तो ऐसा रिलेशनशिप जो टिकाऊ भी होगा, जिसके अंदर प्यार भी होगा और रोमांस भी होगा, ऐसा रिलेशनशिप का जो है ऑफर आपके जीवन में आ रहा है। Hidden but well intentioned emotions, आपके अंदर इमोशंस भी बहुत है, है ना, आपकी नीयत भी अच्छी है, पर ये सारी चीज़ें आपने छुपा रखी है। आपके बारे में ईश्वर ऐसा कह रहे हैं कि तुम्हारी नीयत में कभी खोट नहीं है, तुम्हारा नियत कभी किसी के लिए बुरा नहीं है, है ना, पर फिर भी जो है आपने बहुत सारे अपनी भावनाओं को अपने मन के अंदर छुपाया है, व्यक्त नहीं किया है आपने। A charitable benefactor seeing a counsellor, तो यहाँ पर कहा गया है कि आप एक ऐसे इंसान भी हो जो दान दक्षिणा देने में, लोगों की भलाई करने में, है ना, लोगों को काउंसलर का मतलब क्या होता है, जो गाइडेंस देता है, जो दूसरों को सही रास्ता भी दिखाता है, पर खुद हमेशा गड्ढे में जाकर गिरता है ना। आप हमेशा दूसरों के लिए सोचते हो। बार बार गड्ढा शब्द इसलिए मैं इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि ये आपके जीवन में हुआ है कि ज़्यादा भरोसा करना, शुरुआत से कह रही हूँ कि ट्रस्टवर्दी है ना, आप पर लोग <clears throat> इतना ज़्यादा भरोसा करके आपका इस्तेमाल कर लेते हैं, पर जब आप मदद मांगने जाओ तो उन वो कभी आपके साथ नहीं होंगे ना। तो इसीलिए आपकी अच्छाई का फ़ायदा भी यहाँ पर लिया गया है, पर इस अच्छाई को जो है चेंज मत करो, ऐसे ही रहो, आप अच्छे हो, इसीलिए ईश्वर आपकी इच्छा को यहाँ पर पूरा करना चाह रहे हैं। अगर आप भी लोगों की तरह बुरे बन जाते तो फिर ईश्वर आपकी इस स्टार वाली एनर्जी को, मैनिफेस्टेशन को कभी भी कबूल नहीं करेगी, है ना। तो आप जैसे हो वैसे ही बने रहो गाइस। <clears throat> यहाँ से मैसेज देखते हैं। सेल्फ रिस्पेक्ट, यहाँ पर सेल्फ रिस्पेक्ट का एक बहुत बड़ी बात होती है। इंसान चाहे कुछ भी कर ले, है ना, झुके कोई बात नहीं, पर जब अपनी इज्जत पर आंच आ गई ना, जब अपनी आत्मा आत्मा पर ही आंच आ गई, जब अपनी अपने मान्यताओं पर ही आंच आ गई ना, तो उस वक्त इंसान को झुकना नहीं है। मैंने कई बार आपसे कहा है कि प्यार अपनी जगह होता है, पैसा अपनी जगह होता है, परिवार अपनी जगह होता है, सब कुछ करो, दूसरों के लिए करो, जैसा कि आप करते आए हो। आप हमेशा बलिदान वाली ही एनर्जी में रहे हो, एक किंग की तरह रहे हो, है ना। पर इतना भी मत करो कि आपका ही नामो निशान मिट जाए, आपके आपको खुद को अंदर से घृणा हो जाए, आप खुद को जो है नफरत करने लगो। इस तरीके से किसी के सामने झुकना नहीं है गाइस, अपनी इज्जत का हमेशा आपको ध्यान रखना है। एक और देखते हैं, रिस्पेक्ट का मतलब ही सम्मान होता है, आप जानते हो इस बात को।
क्राइंग एंड डिप्रेशन, तो ये अभी आपके लिए और एक निकल कर आया है कि मैक्सिमम जो समय है, जो टाइम होता है, वो आँखों में आँसू लिए हुए फिरते हो, दिमाग में बहुत सारी उलझने लिए हुए फिरते हो, डिप्रेस्ड हो, कुछ कुछ चीज़ों को लेकर डरे हुए हो या कुछ चीज़ों को लेकर बस अब ख़त्म होने की चाहत रखते हो कि ख़त्म हो जाना है, मिट जाना है, नहीं रहना है, नहीं जीना है, नहीं हो पाएगा, इस तरीके से गिव अप आपने किया है। तो कोई बात नहीं गाइस, हमेशा हर इंसान की ज़िंदगी में बस स्माइल और जॉय नहीं होता है, सिर्फ खुश खुशहाल वाला समय नहीं होता है। कभी-कभी इंसान के जीवन में ऐसा पल भी आता है <clears throat> पर ईश्वर आपको निकाल रहे हैं, इन तमाम समस्याओं से निकाल रहे हैं, तो हार नहीं मानना है गाइस, ठीक है। बिल्कुल डटकर तैयारी के साथ फाइट बैक करो। हमेशा ये दिन नहीं रहेगा, दिन आपका बदल रहा है, दिन आपका अच्छा हो रहा है। चलिए देखते हैं एंजल की तरफ से क्या है। कम्युनिकेट क्लियरली, तो मैंने आपके आपको थोड़ी देर पहले कहा था कि कुछ ऑफर्स या कुछ कुछ चीज़ें <clears throat> आ रही है जिसका ताल्लुक शायद किसी व्यक्ति से है, किसी इंसान से है जो आपको आपके साथ कांटेक्ट में आ रहा है, चाहे वो मैसेज के ज़रिए आए, चाहे कॉल के ज़रिए आए, चाहे दोस्त के ज़रिए आए, है ना। तो बिल्कुल साफ मन में कुछ भी नहीं रखना है, जैसे भी ऑफर्स आ रहे हैं दिल में जो है वो कह देना है। ये नहीं सोचना है कि मेरा ऐसा कहने से लोगों को बुरा लग जाएगा, किसी की चापलूसी नहीं करनी है। जो है दिल के अंदर तड़ाक से बोल दो कि मुझे ये ठीक लग रहा है या फिर मुझे ये ठीक नहीं लग रहा है, है ना। अपने आप को रोक लो, है ना। किसी की खुशामदी करने की या किसी को ज़्यादा खुश करने की अब आवश्यकता नहीं है। अपने हक के बारे में, अपने राइट के बारे में आप जो है आपको बोलना सीखना होगा, समझ रहे हो ना गाइज। सो कम्युनिकेट क्लियरली, यानी कि कम्युनिकेशन भी कहीं ना कहीं से आता हुआ नजर आया है। क्यों आता है ये कार्ड बार बार? मतलब यहाँ पर क्या कार्ड की कमी है? देख लीजिए यहाँ पर क्या ये कमी है कि हर बार मैं जो इतना सफल करके कार्ड निकालती हूँ, ट्रस्ट का कार्ड आता है। क्यों? क्योंकि ट्रस्ट टूटा है आपका। बार बार देखो कितने बार ट्रस्ट वाला वर्ड आज रीडिंग में इस्तेमाल हुआ है, है ना। कि आप पर तो लोग इतना भरोसा कर लेते हैं कि आप कभी गद्दारी नहीं करोगे, आप कभी किसी का बुरा नहीं चाहोगे, आप लुट, लुट जाओगे दूसरों के लिए, लुटा दोगे अपना जो भी है।
पर वही ट्रस्ट अब आप दूसरों पर नहीं कर पा रहे हो, वही ट्रस्ट अब आपका ख़त्म हो चुका है। पर फिर भी ईश्वर कह रहे हैं ज़ीरो ट्रस्ट है ना, इसकी कोई संख्या नहीं, इसका कोई मूल्य नहीं, इसका कोई जो है लेखा जोखा नहीं होता है। अपने ट्रस्ट को अभी भी बरकरार रखो, तो टूटने मत दो, टूटने मत दो, सबसे तोड़ दो, ईश्वर से नहीं तोड़ना है आपको ये अपना भरोसा, समझ रहे हो गाइज। तो गाइज ये थी आपकी ईश्वर की रीडिंग। आपकी परेशानी जो दिखी है वो मैंने आपको बता दी है, जो जो होने वाला है वो भी बता दिया है। सबसे बढ़िया तो यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून आया है, जो आपकी तकदीर, आपका भाग्य, आपकी किस्मत को बिल्कुल पलट देगा और ऐसे पलटेगा कि अब जितने भी जोखिम आपने उठाए हैं लाइफ में, जितना भी सेक्रीफाइस आप, आप अब तक आपने किया है, उन सारी चीज़ों का भरपाई ये व्हील ऑफ फॉर्चून आपके जीवन में करने वाला है। तो best wishes, good luck to all of you. इतना कहते हुए गाइज अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइज।